नमस्कार दोस्तों, gurukul academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए जीके के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस लेके आए हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जिस एग्जाम में जीके आती है, उन सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद रहने वाली है, बहुत ही यूजफुल रहने वाली है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, चाहे आप लोग railway, NTPC, group D, SSC, police, CTET, BEd, चाहे कोई भी एग्जाम हो जहां पे जीके आती है, सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही फायदेमंद रहने वाले क्वेश्चंस। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दे ताकि आपके जो भी डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाए। जी हाँ फ्रेंड्स, वीडियो के अंत में हमें बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए और कितने क्वेश्चन आपने सही किए। जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कमेंट बॉक्स में सभी लोग बोलेंगे जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। देश की पूजा ही राम की पूजा है, सभी से रिक्वेस्ट है। और याद रखना एक क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको पांच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण कोलन में किसके द्वारा होता है? जल्दी से आप बताएंगे फ्रेंड्स कि मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण कोलन में किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? बिल्कुल फ्रेंड्स बैक्टीरिया के द्वारा होता है। किसके द्वारा? तो बैक्टीरिया के द्वारा होता है। बी रहेगा राइट आंसर बैक्टीरिया। जी हाँ फ्रेंड्स, विटामिन के का केमिकल नेम क्या होता है? फिलोक्विनोन होता है। तो बी रहेगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट है, विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आप बताएंगे कि विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है। जल्दी से आप बताएंगे फटाफट कब मनाया जाता है विश्व मधुमेह दिवस? कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को मनाया जाता है विश्व मधुमेह दिवस। ऑप्शन नंबर डी रहेगा जी राइट आंसर। चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स, याद रखेंगे आप लोग अच्छे से, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, याद रखना आप लोग अच्छे से। चलिएगा फ्रेंड्स फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। चलिए, मेघालय को पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष मिला? जल्दी से आप बताएंगे मेघालय को पूर्ण राज्य का दर्जा किस वर्ष मिला? सभी लोग जवाब देंगे फटाफट, किस वर्ष मिला? मेघालय को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था 1972 में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में, याद रखेंगे आप लोग। ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर। मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग है। सीएम कौन है? सीएम है कोनराड संगमा, ठीक है जी, याद रखेंगे आप लोग। और गवर्नर कौन है? गवर्नर है रविंदर नारायण रवि, ये भी आप लोग याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पुरी के मंदिर की शैली में निर्मित है। पुरी के जो मंदिर हैं किस शैली में निर्मित है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट।
जी फ्रेंड्स किस शैली में है? नागर शैली में। किसमें? नागर शैली में, ठीक है ना, याद रखेंगे आप लोग नागर शैली में है। और पुरी के जो मंदिर हैं वो है कहाँ? जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा यहाँ पर आंसर। लेकिन पुरी के मंदिर कहाँ है? उड़ीसा में है पुरी के मंदिर, याद रखना आप लोग, ठीक है ना, कहाँ है? उड़ीसा में। जी फ्रेंड्स ये आप लोग याद रखना उड़ीसा में है पुरी का मंदिर। जी फ्रेंड्स याद रख लेंगे आप लोग, तो एग्जाम में आ जाए उड़ीसा के बारे में तो उड़ीसा की राजधानी क्या है, सीएम कौन है, गवर्नर कौन है? तो राजधानी भुवनेश्वर है और गवर्नर है गणेशी लाल और मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। देखिए चलेगा, महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का प्रथम सत्याग्रह किसे चुना? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट, जल्दी से आप बताएंगे फटाफट। बहुत अच्छा फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे दिया है कि महात्मा गांधी ने, महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह का प्रथम सत्याग्रही किसे चुना, किसे चुना? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट, किसे चुना, किसे चुना? जी हाँ बिल्कुल, विनोबा भावे को चुना था, तो बी रहेगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन को कब शुरू किया था? 1940 में, 1940 में, 1940 में, याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है? जल्दी से आप बताएंगे हम्पी किस नदी के तट पर स्थित है, किसके तट पे है? तुंगभद्रा के तट पे है हम्पी। डी रहेगा जी फ्रेंड्स राइट आंसर। हम्पी किस नदी के तट पे है? तुंगभद्रा पे है, डी रहेगा राइट आंसर तुंगभद्रा। भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन करता है? जल्दी से आप बताएंगे फ्रेंड्स फटाफट कौन करता है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, भारत में शेयर बाजारों के लिए मुख्य नियंत्रक का कार्य कौन करता है? सेबी करता है। तो ये रहेगा जी फ्रेंड्स राइट आंसर, यहाँ पे सेबी याद रख लेंगे आप लोग। सेबी, सेबी की फुल फॉर्म होती है security exchange board of India. Security security exchange board of India का मुख्यालय मुंबई में है और अध्यक्ष हैं अजित त्यागी। वहीं एग्जाम में आ जाए स्थापना कब हुई थी, तो फ्रेंड्स वैसे स्थापना 1988 में हुई थी, लेकिन, लेकिन यहां पे लग गया, लेकिन वैधानिक अधिकार प्राप्त हुए थे 1992 में, ठीक है ना फ्रेंड्स। वैधानिक अधिकार प्राप्त हुए थे 1992 में, 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को वैधानिक अधिकार प्राप्त हुए थे। तो फ्रेंड्स इसी कारण से इसके जो स्थापना है, इसकी जो स्थापना वो 1992 से ही मानने लग गई है, ठीक है। याद रखेंगे आप लोग, अगर आए एग्जाम में कि स्थापना कब हुई थी, सिर्फ स्थापना है तो वहां पे होगा 1988, ठीक है। या फिर ना वैधानिक प्राप्त, वैधानिक अधिकार कब प्राप्त हुए थे, तो वैधानिक अधिकार प्राप्त हुए थे 1992 में, ये भी आप लोग याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? बिल्कुल फ्रेंड्स, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं इकतीस अक्टूबर को। तो बी रहेगा जी राइट आंसर इकतीस अक्टूबर, याद रख लेंगे आप लोग इकतीस अक्टूबर। नेक्स्ट है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आप बताएंगे फ्रेंड्स फटाफट जी, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे आप लोग। तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर। और इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 1980 से, 1980 से शुरुआत हुई थी फ्रेंड्स विश्व पर्यटन दिवस की। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, देश का पहला विधि विश्वविद्यालय कहां पर स्थापित हुआ? देश का पहला विधि विश्वविद्यालय कहां स्थापित हुआ? कहां स्थापित हुआ? चेन्नई में स्थापित हुआ। ए रहेगा राइट आंसर चेन्नई। देखिए, अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? किसमें है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट किसमें है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट किसमें है? किसमें है? जी हाँ, तेरहवें अभिलेख में है। किसमें? तेरहवें अभिलेख में है, याद रखेंगे आप लोग तेरहवें अभिलेख में। जी फ्रेंड्स, कलिंग युद्ध, कलिंग का जो युद्ध कब शुरू हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में शुरू हुआ था। ठीक है, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में शुरू हुआ था अशोक का जी कलिंग युद्ध, माफी से कलिंग युद्ध, ठीक है ना, याद रखेंगे आप लोग। देखिए नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? जी कौन था? इब्राहिम लोदी। तो सी हो जाएगा राइट आंसर इब्राहिम लोदी। बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील का कानून किसे कहा गया था? किसे कहा जा, किसे कहा गया था? रोलेट एक्ट को कहा गया था बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का कानून। ये काला कानून कहलाता था। काला कानून कब पेश किया गया था? ये 1919 में पेश किया गया था, 1919 में। देखिए आगे, तानसेन का मकबरा कहाँ पर है? तानसेन का मकबरा कहाँ है? ग्वालियर में है तानसेन का मकबरा। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा आज राइट आंसर। देखिए आगे देखिए, करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? किस नदी पर करीबा बांध? जाम्बेजी नदी पर है करीबा बांध। तो ए हो जाएगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। करीबा बांध किस नदी पर है? जाम्बेजी नदी पर है करीबा बांध। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। लीजिए आगे देखिए, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? संगीत नाटक अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? किस वर्ष? 1853 में हुई थी। जी फ्रेंड्स याद रखना, ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर 1853। देखिए नेक्स्ट, चौगान खेल का आधुनिक रूप क्या है? चौगान खेल का आधुनिक रूप क्या है? बिल्कुल फ्रेंड्स, चौगान खेल का आधुनिक रूप है पोलो। क्या है? पोलो है चौगान खेल का आधुनिक रूप, तो सी हो जाएगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, अमरावती बौद्ध स्तूप किस राज्य में है? अमरावती बौद्ध स्तूप किस राज्य में है? किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश में। किसमें? आंध्र प्रदेश में है अमरावती बौद्ध स्तूप, ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, सोना का लैटिन नाम क्या है? सोने का लैटिन नाम क्या है? बिल्कुल फ्रेंड्स क्या है? ओरम है सोना का लैटिन नाम। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग। सोना का लैटिन नाम क्या है? ओरम है, डी रहेगा राइट आंसर ओरम। देखिए आगे चलेगा, प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? बिल्कुल फ्रेंड्स कौन थे? उस्ताद मंसूर थे। उस्ताद मंसूर, ये रहेगा राइट आंसर, याद रखेंगे आप लोग कि प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे फ्रेंड्स? उस्ताद मंसूर थे। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, राजा राम मोहन राय को किसने राजा की उपाधि दी? किसने? अकबर द्वितीय ने। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे अकबर द्वितीय। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चलिए फ्रेंड्स, सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? कितने सदस्य होते? कितने? सात सदस्य होते, सात। तो सी रहेगा राइट आंसर, सात याद रखेंगे। परिसीमन आयोग की पदेन सदस्य कौन होता है? परिसीमन आयोग का, परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट, कौन होता है? कौन होता है फ्रेंड्स? <clears throat> कौन होता है? जी हाँ, मुख्य चुनाव अधिकारी, मुख्य चुनाव अधिकारी। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर, मुख्य चुनाव अधिकारी। ये आप लोग यहां से याद रख लेंगे जी, मुख्य चुनाव अधिकारी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। चलेगा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भूटान की संसद को क्या कहा जाता है? भूटान की संसद को क्या कहते हैं? त्योंगसू कहते हैं। भूटान की संसद को क्या कहते हैं? त्योंगसू कहते हैं भूटान के संसद को। डी हो जाएगा जी राइट आंसर त्योंगसू। ठीक है, नेक्स्ट है, स्काउट की स्थापना किसने की थी? स्काउट की स्थापना किसने की थी? किसने? बेडन पावेल ने की थी स्काउट की स्थापना। सी रहेगा जी राइट आंसर। वेदों की ओर लोटो का जो नारा है किसने दिया? वेदों की ओर लोटो किसने कहा? किसने? दयानंद सरस्वती ने कहा था वेदों की ओर लोटो। बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ है? जल्दी से आप बताएंगे अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ है? नई दिल्ली में है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, तो ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, लेब्राडोर जलधारा किस महासागर में है? लेब्राडोर जलधारा किस महासागर में है? अटलांटिक महासागर में है लेब्राडोर जलधारा। सी रहेगा राइट आंसर।
देखिए, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? कहाँ है? देहरादून में। कहाँ? देहरादून में है। तो बी रहेगा जी फ्रेंड्स राइट आंसर देहरादून। देखिए नेक्स्ट, ब्लैक हिल पहाड़ियाँ किस देश में है? जल्दी से दोस्तों आप बताएंगे ब्लैक हिल पहाड़ियाँ किस देश में है? किसमें? यूएसए में है ब्लैक हिल पहाड़ियाँ। तो ए रहेगा जी राइट आंसर। ब्लैक हिल पहाड़ियाँ किस देश में है? यूएसए में है। ए रहेगा जी राइट आंसर यूएसए, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट है, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? क्वांटोसोम कहलाती है। क्या कहलाती है? क्वांटोसोम कहलाती है। डी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे क्वांटोसोम। देखिए नेक्स्ट, मानव शरीर में रक्त, मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को कौन पृथक करता है? मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को कौन पृथक करता है? कौन करता है? वृक्क करता है। कौन? वृक्क। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर वृक्क, याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट है, पिच ब्लेंड से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त होता है? पिच ब्लेंड से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त होता है? कौन सा होता है? यूरेनियम होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर यूरेनियम, याद रखेंगे आप लोग। कौन सा होता है? यूरेनियम होता है। नेक्स्ट है, विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। ए हो जाएगा जी राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, मगध का प्रथम राजवंश कौन था? मगध का प्रथम राजवंश कौन था? जी हाँ, कौन था? हर्यंक वंश। तो फ्रेंड्स ए रहेगा राइट आंसर यहाँ पे हर्यंक वंश, याद रखेंगे आप लोग। ठीक है, नेक्स्ट है, आगरा के लाल किले के लाल किले में मोती मस्जिद को किसके द्वारा बनवाया गया था? जल्दी से आप बताएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। आगरा के लाल किले में मोती मस्जिद को किसने, किसके द्वारा बनवाया गया था? किसके द्वारा बनवाया था? जी हाँ, शाहजहां के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर शाहजहां, याद रखेंगे जी। नेक्स्ट है, इंडियन मिरर पत्र के संपादक कौन थे? इंडियन मिरर पत्र के संपादक कौन थे? बिल्कुल फ्रेंड्स कौन थे? केशव चंद्र सेन। कौन थे? केशव चंद्र सेन थे। बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पे केशव चंद्र सेन। देखिए नेक्स्ट, पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित हुआ था? पिट्स इंडिया एक्ट किस व... जी फ्रेंड्स पिट्स, पिट्स इंडिया एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? किस वर्ष? 1784 में, सत्रह सौ चौरासी में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर सत्रह सौ चौरासी, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत का वायसराय कौन था? कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर लॉर्ड चेम्सफोर्ड, याद रखेंगे जी।
नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्री परिषद के बारे में चर्चा है? संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्री परिषद के बारे में चर्चा है? किसके बारे में चर्चा है? कौन सा अनुच्छेद? अनुच्छेद चौहत्तर, आर्टिकल 74 में है मंत्री परिषद के बारे में चर्चा, बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, मरे डार्लिंग नदी किस, जी फ्रेंड्स मरे डार्लिंग नदी के किनारे कौन सा देश है? मरे डार्लिंग नदी के किनारे पर कौन सा देश है? कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। ए रहेगा राइट आंसर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया, याद रख लेंगे आप लोग, ए रहेगा राइट आंसर। देखिए प्रकृति में कौन सा कार्बनिक यौगिक की मात्रा सबसे अधिक है? प्रकृति में कौन सी कार्बनिक यौगिक की मात्रा सबसे अधिक है? किसके? सेलुलोज की। किसके? सेलुलोज की है। बी रहेगा जी फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर सेलुलोज। प्रकृति में कौन सी कार्बनिक यौगिक की मात्रा सबसे अधिक है? किसके? सेलुलोज की है। तो फ्रेंड्स बी रहेगा यहाँ पे राइट आंसर सेलुलोज, याद रखेंगे आप लोग। मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है? मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहा जाता है? नेपोलियन को कहते हैं मैन ऑफ डेस्टिनी। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी रहेगा right answer. Man of destiny किसे कहा जाता है? नेपोलियन को मैन ऑफ डेस्टिनी कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, नील दर्पण के लेखक कौन है? नील दर्पण के लेखक कौन है? बिल्कुल फ्रेंड्स कौन है? दीनबंधु मित्रा हैं। दीनबंधु मित्रा हैं नील दर्पण के लेखक। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, शेर कश्मीर किसे कहा जाता है? शेर कश्मीर किसे कहा जाता है? शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को कहते हैं। ए रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए, इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन है? इंग्लिश चैनल तैरकर पार करने वाले प्रथम भारतीय महिला कौन है? आरती साहा। आरती साहा बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर यहाँ पे आरती साहा, याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट देखिए, उत्तर रामचरित के लेखक कौन है? उत्तर रामचरित के लेखक कौन है? कौन है? भवभूति है उत्तर रामचरित के लेखक। फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कांग्रेस ने गोलमेज की किस बैठक में भाग लिया था? कांग्रेस ने गोलमेज की किस बैठक में भाग लिया? केवल दूसरी बैठक में, तो बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट, दल बदल विरोधी कानून किस संविधान संशोधन द्वारा पारित हुआ था? किसके द्वारा हुआ था पारित? बावनवा संशोधन। कौन सा बावनवा संशोधन? जी हाँ फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर, बावनवा संशोधन याद रखेंगे आप लोग। माओरी जनजाति का निवास स्थान कहाँ है? जल्दी से आप बताएंगे माओरी जनजाति का निवास स्थान का है न्यूजीलैंड में है माओरी जनजाति का निवास स्थान, तो बी रहेगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। जी फ्रेंड्स अगर कोई डाउट है तो शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट क्लियर किए जाएंगे। जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं, जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं, जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जल्दी से। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।